पाकिस्तान में एक यात्री विमान हादसे का शिकार हो गया है। ये विमान लैंड करने से पहले एक आवासीय कॉलोनी में जा गिरा। ये इसी हादसे की सीसीटीवी फुटेज है। इसमें आप विमान को पहले उड़ता हुआ, फिर नीचे की तरफ आता हुआ और बाद में एक भीषण धमाका होते हुए देख सकते हैं। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस का ए तीन सौ बीस एयरबस विमान दोपहर एक बजे लाहौर से रवाना हुआ था। लाहौर से चलकर कराची पहुंचते हुए एयरपोर्ट पर लैंडिंग से ठीक पहले ये विमान रिहायशी इलाके जिन्ना गार्डन मॉडल कॉलोनी में गिर गया, जो कि एयरपोर्ट से सिर्फ तीन दशमलव दो किलोमीटर दूर है। हादसे से पहले विमान के चालक ने इंजन खराब होने और विपत्ति का संकेत मे डे जारी किया था। मौके पर मौजूद बीबीसी उर्दू संवाददाता रियाज सोहेल कहते हैं कि अधिकारियों के मुताबिक इस क्रैश से एक मिनट पहले जहाज का एयर ट्रैफिक कंट्रोल टावर से संबंध टूट गया था। इसके बाद धुआं उठता हुआ देखा गया। इस हादसे को अपनी आंखों से देखने वाले उजैर खान कहते हैं कि उन्होंने एक तेज धमाके की आवाज सुनी, जिसके बाद वो बाहर की ओर भागे। उन्होंने बताया कि चार घर बिल्कुल तबाह हो चुके थे, वहां पर बहुत सारी आग लगी थी और धुआं निकल रहा था। हवाई दुर्घटनाओं के आंकड़े जुटाने वाली संस्था एयरक्राफ्ट क्रैश रिकॉर्ड ऑफिस के मुताबिक पाकिस्तान में अब तक 80 से ज्यादा विमान हादसे हो चुके हैं, जिनमें 1000 से ज्यादा लोग मारे गए हैं। पाकिस्तान में सबसे बड़ा हादसा 28 जुलाई 2010 को हुआ था, जब पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद के पास हुए दुर्घटना में एक सौ बावन लोग मारे गए थे। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने इस हादसे पर गहरा दुख जताया है। उनके अलावा भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी इस हादसे में मारे जाने वाले लोगों के प्रति श्रद्धांजलि अर्पित की है।